कल मैं मार्केट गई थी शाम में और वहाँ काफ़ी फ्रेश फ्रेश मुझे पालक दिख रहे थे तो मैं लेकर के आ गई और मैंने ना इसे बालकनी में ही छोड़ दिया ताकि इसमें शीत गिरे और ये फ्रेश रहे। मतलब जनरली मैं क्या करती हूँ ना, कोई भी पत्ते वाली सब्जियाँ जब लेकर के आती हूँ ना तो मैं उसे बालकनी में रख देती हूँ ताकि ना वो नेक्स्ट डे भी इसी तरह से फ्रेश रहे। आप लोग कैसे रखते हैं पत्ते वाली सब्जियाँ मुझे ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा। देखिए अभी भी कितनी ज़्यादा फ्रेश लग रही है, बहुत ज़्यादा तो नहीं बट फिर भी फ्रेश रहती है। तो मैंने यहाँ पर जो पालक की पत्तियाँ थी ना उसे मैंने यहाँ पर निकाल लिया है अच्छे से देख देख करके। मैंने डंठल यूज़ नहीं किया है क्योंकि मैं इसके पराठे बनाऊँगी और इसे मैंने इसी तरह से पानी में डाल करके छोड़ दिया ताकि इसमें जो भी एक्स्ट्रा मिट्टी वगैरह हो ना वो निकल जाए। तो जब मुझे पालक दिखे थे ना तभी मैंने डिसाइड कर लिया था कि इसके पराठे बनाऊंगी क्योंकि अव्यू को बहुत ज़्यादा पसंद है। आप लोग भी अपने बच्चों के लिए इस तरह के पराठे बना सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी रहते हैं। और उसी के साथ मैं बना रही हूँ एक सूखी आलू बैंगन की सब्ज़ी जो कि फटाफट से बन भी जाती है और मतलब टाइम भी कम लगता है। तो मैंने ना इधर चार आलू लिए हैं और ये मीडियम साइज़ के आलू थे। वैसे अभी तो जो नए वाले आलू हैं ना वो भी आम मिलना स्टार्ट हो गए हैं, बट कभी-कभी मिलते हैं कभी-कभी नहीं। आपके साइड मिल रहा है कि नहीं मुझे ज़रूर से बताइएगा। तो जो आलू थे ना उसे मैंने छील लिया है और थोड़े मोटे-मोटे साइज़ में मैंने इसे काटा है क्योंकि जब हम मतलब इसकी जो सब्ज़ी बनाएंगे ना तो काफ़ी ज़्यादा गल जाते हैं इसी वजह से। और काटते के साथ ही मैंने इसे पानी में डाल दिया है, नहीं तो ये काले पड़ जाएंगे। और ये जो बैंगन है ना वो भी मैंने छोटे साइज़ वाला ही लिया है, मतलब एक बड़े साइज़ वाला आता है, छोटे साइज़ वाला आता है, आपको जो पसंद हो आप ले सकते हैं। और बैंगन को भी मैंने यहाँ पर मोटा-मोटा ही रखा है और इसे भी मैंने पानी में डाल दिया है, नहीं तो बैंगन तो और भी जल्दी काले पड़ जाते हैं। और इधर मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है जिसे कि मैं यहाँ पर चॉपर में चॉप कर रही हूँ क्योंकि वह बहुत ही जल्दी फटाफट से हो जाता है। आप चाहें तो बारीक काट भी सकते हैं। और कढ़ाई चढ़ाई है मैंने, उसमें मैं डाल रही हूँ तेल। तो मैंने यहाँ पर सरसों का तेल लिया है क्योंकि इससे जो आलू बैंगन की सब्ज़ी है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। और जब तेल अच्छे से गर्म हो गया था तो मैंने इसमें डाला दो सूखी लाल मिर्च, साथ ही मैंने इसमें डाला है जीरा, एक छोटा चम्मच सौंफ, आधा छोटा चम्मच राई डाली है और सात आठ मेथी के दाने डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। साथ ही इसमें ऐड करनी है हींग और जो अदरक और लहसुन को कूटा था ना वो अब हम इसमें डाल देंगे।
और इसे अच्छे से यहाँ पर भूनेंगे जब तक कि जो लहसुन और अदरक का कच्चापन है ना वो निकल ना जाए तब तक के लिए। उसके बाद जो प्याज है ना, जो कि मतलब बारीक बारीक हमने मतलब चॉपर में चॉप किया था, वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है और इसे थोड़ी देर के लिए भूनना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। उसके बाद ही हम क्या करेंगे कि इसमें आलू और बैंगन को ऐड कर देंगे। और जैसे ही हम क्या करते हैं ना कि सब्ज़ी वगैरह बनाते हैं बैंगन की ना, तो तुरंत ही हमें नमक डालना होता है, नहीं तो जो बैंगन है ना वो काले पड़ने लगते हैं या फिर थोड़े थोड़े देखेंगे ना कि अब हार्ड भी हो जाते हैं। तो जब भी आप बैंगन वगैरह की सब्ज़ी बनाए ना तो तुरंत से हल्दी नमक ऐड कर दें, मतलब हल्दी तो बाद में भी चलेगा, बट नमक तुरंत से ही ऐड करें, नहीं तो जो बैंगन है ना वो एकदम से हार्ड हो जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने हल्दी नमक ऐड कर दिया और इसे मिक्स करके ढक देंगे, मतलब इसे ढक ढक करके पकाएंगे ताकि जो बैंगन और आलू है ना यहाँ पर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। और जो पालक थे ना उसे भी मैंने यहाँ पर अच्छे से दो तीन बार धो लिया था क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा मिट्टी लगी हुई थी। और इसे मैं यहाँ पर बारीक बारीक चॉप कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे मतलब जो चॉपर है ना उसमें भी चॉप कर सकते हैं या फिर इस तरह से बारीक बारीक काट भी सकते हैं। और जो आलू बैंगन है ना उसे भी हम बीच बीच में चलाते रहेंगे, नहीं तो ये ना नीचे से जल भी जाता है कई बार। इसे वापस से ढक देंगे ताकि जो बैंगन है और आलू जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। तो अब बनाएंगे एक मसाले का पेस्ट। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर दो टमाटर लिया है और एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर जीरा पाउडर और एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, दो हरी मिर्च और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर धनिया पत्ता लिया है ताकि इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। और देखिए इस तरह से मसाले और टमाटर को पीस लेंगे। इससे क्या होता है ना, जो मसाले हैं ना थोड़े से फूल जाते हैं और बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बन करके तैयार होती है। तो यहाँ पर जो आलू बैंगन थे ना वो भी मतलब सेवेंटी टू एट्टी परसेंट तक एकदम पक गए थे। तो अब क्या करेंगे कि इसमें जो मसाले का पेस्ट है ना वो ऐड करेंगे और इसे कंटिन्यूअसली चलाते हुए भूनेंगे जब तक कि एकदम अच्छे से ड्राई ना हो जाए। इसी तरह से जब तक ये ड्राई नहीं होगा ना तब तक मसाले अच्छे से पकेंगे नहीं यहाँ पर। तो इसे लगातार चलाते हुए आप इसे भूनें। इस तरह से एक बार सब्ज़ी बना करके देखिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। उसके बाद जब ये अच्छे से एकदम ड्राई हो जाए, सारी चीज़ें मतलब अच्छे से पक जाए, तो उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें बारीक कटा हरा धनिया ऐड करेंगे। साथ ही मैंने यहाँ पर आधा छोटा चम्मच गरम मसाला ऐड किया है। अगर आपको थोड़ी सी गीली सब्ज़ी पसंद है ना तो आप यहाँ पर थोड़ा सा पानी ऐड कर दें और इसे ढक करके पाँच मिनट तक के लिए और पका लें।
लेकिन मैंने आज यहाँ पर मतलब सूखी सब्जी बनाई है। देखिए यहाँ पर जो आलू है ना वो भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। मैं आज पराठे बनाने वाली हूँ, इसीलिए जो सब्जी है ना वो मैंने सूखी रखी है। अगर आप राइस के साथ खाना चाहते हैं ना तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दें और जो लटपट वाली सब्जी होती है ना उस तरह से आप बना सकते हैं। दोनों ही तरह से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब बनाते हैं पराठे। तो मैंने क्या किया ना कि यहाँ पर गेहूँ का आटा लिया है। अगर आप कप में देखेंगे तो डेढ़ कप के करीब होगा। और साथ ही मैंने इसमें ऐड किया है दो चम्मच बेसन, जिससे कि पराठे बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनेंगे। और साथ ही जो अदरक लहसुन की पेस्ट थी ना वो मैंने ऐड की है और आधा छोटा चम्मच जीरा और साथ ही आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर अजवाइन ऐड किया है। दोनों ही चीज़ें ऐड कीजिएगा, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। साथ ही एक पिंच हल्दी और नमक ऐड करेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पर तीन से चार चम्मच दही ऐड की है। इससे जो पराठे हैं ना काफ़ी हद तक एकदम सॉफ्ट रहेंगे और जब आप स्टार्टिंग में इसे सेकेंगे तो क्रिस्पी लगेंगे, मतलब बाद में खाएंगे तो सॉफ्ट रहेंगे और जब आप तुरंत तुरंत खाएंगे तो क्रिस्पी लगेंगे। उसके बाद मैंने इसमें पालक ऐड किया है और इसे अच्छे से मिला लेंगे और धीरे धीरे करके इसमें पानी ऐड करेंगे, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि पालक से भी और नमक दोनों जो हमने डाला था उससे भी काफ़ी ज़्यादा जो आटा है ना वो गीला हो जाता है। और आटे को एकदम सख्त लगाएंगे। जब आटा आप एक बार लगा लें तो आप तुरंत से इसके पराठे बनाएं, नहीं तो जो आटा अगर आप रख देंगे ना मतलब गूँथ करके तो वो सॉफ्ट होने लगते हैं, फिर बाद में इसके पराठे अच्छे नहीं बनते, मतलब आपको मुश्किल होगी बनाने में। तो मैंने यहाँ पर पराठे को बेल लिया है। उसमें क्या करेंगे, घी लगा लेंगे और इसे भी इस तरह से तीन फोल्ड में मोड़ देंगे। मैं बना रही हूँ ट्रायंगल वाले पराठे। उसके बाद इसमें सूखा आटा लगाया है मैंने। आप चाहें तो इसे तेल से भी बेल सकते हैं, जैसे भी आपको सुविधा हो आप यहाँ पर पराठे बना लें। देखिए उसके बाद क्या करेंगे, तवे को अच्छे से गर्म करेंगे। जब पराठे आप सेकें ना तब आप बहुत ज़्यादा मतलब गर्म नहीं होना चाहिए। और पराठे डालते के साथ ही ना आप एक बार इसे हाथ से घुमा दें। मतलब कई बार क्या होता है ना कि पराठे या फिर रोटियां जो है ना तवे पे चिपक जाती है, वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनती है। उसके बाद क्या करेंगे कि हम पराठे को पलट देंगे और दोनों साइड में उसे अच्छे से घी लगा देंगे या फिर तेल, जो भी आप पसंद करते हो। मैंने यहाँ पर घी को मेल्ट कर लिया था, वही मैंने डाला है। बहुत थोड़ा सा ही डालेंगे, अगर आपको ज़्यादा पसंद हो तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। उसके बाद पराठे को अच्छे से सेक लेंगे। देखिए यहाँ पर पराठे कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में। जब भी आप इस तरह से पराठे बनाए ना तो साइड को आप ज़रूर से सेकें, क्योंकि हमने इसे फोल्ड किया था। कई बार क्या होता है जल्दी जल्दी में हम पराठे बनाते हैं और ये मतलब बीच से सिक जाते हैं, लेकिन साइड साइड से कच्चे रह जाते हैं। देखिए इस तरह से कॉर्नर में आप पराठे को कर लें और इस तरह से दबाते हुए सेके पराठे बहुत ही अच्छे बनेंगे।
और देखिए यहाँ पर पराठे हैं ना, मैंने चार ही बनाए हैं क्योंकि अभी मैं अपने लिए बाद में बनाऊंगी, बट तुरंत ही बना लूँगी। और पराठों को रैप करने के लिए मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ Oddy Uniwrap, क्योंकि इसमें जो पराठे हैं ना लंबे समय तक सॉफ्ट रहते हैं और कोई भी हार्मफुल केमिकल नहीं है, तो हम इसका आराम से यूज़ कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पर ढाई पराठा दिया है क्योंकि ये थोड़े से मोटे थे और आशीष बोल रहे थे तीन नहीं खा पाऊँगा, इसी वजह से। कैसी लगी आज की वीडियो मुझे ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा और पराठे और सब्ज़ी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, दोनों ही बहुत ही अच्छी बनती है। पराठे तो आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी रख सकते हैं, बहुत ही इजी और हेल्दी वाली रेसिपी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय, टेक।